अस्सलाम अलेकुम के सो आप सब अलम्दुलिल्ला में एकदम ठीक उम्मिद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे तो भाई पिटारा का वीडियो कहां से शुरू हुआ आप लोगों ने ध्यान दिया जिसके अंदर ये सेलिब्रेट कर रही है कि इसकी गाड़ी आ गई है न वो भले वीडियो में वीडियो कहां से शुरू आत हुई है रात को मतलब कि दिन भर कहां थी पिटारा दिन भर तू व्लॉगिंग नहीं करती है तू कुछ भी नहीं दिखाती है पीछे पीछे क्या प्लैनिंग क्या प्लोटिंग कर रही है वो सारा कुछ चुपाने के लिए रात के अंधेरे में तेरी व्लॉगिंग चालू होती है खली एक किलीब तू इतना सी डालती है कि हम सहरी कर रहे है क्योंकि दो दिन से भई मैं सहरी के उपर बात कर रही हूँ न कि ये सहरी नहीं दिखाती है तो ये रोजे नहीं रखती है तो इसके लिए आज इसने छोटी सी किलीब नाश्टे की नाश्टे की छोटी सी किलीब डा दी और उस पर लिख दी के सेरी हो रही है तुझे क्या लगता है पिटा रहा तो लिख देंगी तो हम लोग मान जाएंगे कि तुसेरी कर रही है किती बड़ी तु जूटी है कि हमें अच्छे से पता नहीं हमें बहुत अच्छे से पता है भई तु किती बड़ी जूटी यह तू नाश्टा कर रही है सिरिफ और सिरिफ सुटिंग दिखाने के लिए सुटिंग करते न वैसे तू शुटिंग कर रही है क्लिप बनाने के लिए ताके मैं ओडियंस को यह बता सकूँ कि यह हमारी सहरी हो रही है बाकी फिर तुझे देखो इसको घर में कोई काम नहीं होता ठीक है इसको बच्चे नहीं समालने होते है इसको कोई जुम्मेदारी नहीं है कुछ नहीं है तो पुरा दिन ये व्लोगिंग क्यों नहीं करती है जाहिरती बात है न चोर की दाड़ी में तिनका कुछ न कुछ गलत कुछ न कुछ फ्लैनिंग कर रही है कोई न कोई इसके घर पे आता है इसके लिए ही तो ये व्लागिंग नहीं कर रही है रात को व्लागिंग सुरू की और बोरी है यह हमारी चटी गाड़ी न मेमान है एक दिन की मेमान है यह गाड़ी न हमारी चली जाएंगी अरे पिटारा कितनी तु जूटी और मकार औरत है जब से तुने पहली गाड़ी जो ली थी सौधी के आने के बाद में उसके बाद में तुने कितनी सारी गाड़ियां ली तुने बोली ये बेच देंगे वो बेच देंगे कहां पे बेची कौन बेचा किसको बेची किते पैसे आए क्या हुआ कुछ भी नहीं बताई तु जूट जरा कम बोल तेरी सारी गाड़ियां है न कराची में रेंट पे चल रही है और तु क्या बोलती है तुन्हें गाड़ियां बेच दिये अल्ला तुससे पूचेंगा रमजान के महीने में भी तरह जूट नहीं बंद होता शरमानी चीए तुझे कि बहुत अच्छा बेवकूब बनाती है ये वैसे मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है जब इसके भाई की बेटी यहां पे थी तो वो हमेशा इसके साथ साथ में नजर आती थी और जब तलक के रमजान को चुपा के रखी थी तब तलक के अनीता साथ साथ में नजर आती थी लेकिन अगर अब आप लोग ध्यान दोगे न तो सिर्फ और सरीफ रमजान इसके न साथ साथ में नजर आता है मतलब रमजान से ये कितना चिपकी रहती है आप लोग खुद ध्यान दो इसको आदमियों के साथ में आदमियों की कमपनी इसको कितनी अच्छी लगती है न तो रमजान की बीवी अगर उसको कोई खबर पहुचाओ भई कोई मेरा वीडियो दिखाओ के बचके रहे तू भी अब बचने वाली नहीं है ये रमजान को भी ना बरबाद नहीं रमजान खूश हो जाएंगा हाँ तू बरबाद होने वाली है क्योंकि अब ये रमजान को भी नहीं छोड़ने वाली बचकी ये जो दिलबर का दोस्त था इसने बताई कि वो इसके साथ में गाउं जा रहा है गाड़ी लेने के लिए और ये जो छोटी गाड़ी है तो ये भेज रह तो फिर नवी गाड़ी लेके गोंचू आएंगा तो मेरे ये नहीं समझ आया कि साथ में वो आदमी को जाने की क्या जरूरत थी मतलब कि ये बात तो समझी नहीं आई कि वो आदमी क्यों साथ में गया हाँ ये गाड़ी लेके जाते फिर दोनों गाड़ी को वापिस लाना ह थो समझ में भी आता लेकिन इसने तो ये बोली ये गाड़ी वापी देंगे बेच देंगे और जो दूसरी मेरी गाड़ी है न वो लेकर आने माले थो फिर दूसरा आदमी क्यों साथ में गया पिटारा तिरतारा पिटारा खुलेंगा बेट बस वीडियो है ना पूरी देखो बकी दूसरे दिन फिर से वीडियो सुरू हो गया मतलब के मुस्तफा ने फिर वीडियो स्टार्ट किया यही वीडियो में मतलब दो दिन का वीडियो इसने दिखाई कितब बेवकुब बनाती है यह क्या करती है पता है कि दिन का वीडियो होता है किलीप को आगे पीछे करके डालती है जेते सुबा का शाम डाल देती है और शाम का सुबा डालती है और यह जताती है यह के न यह वीडियो आज का और कल का है लेकिन ऐसा नहीं होता है आज का और कल का वीडियो इसका नहीं ह तो रहा है रोजा खुलने वाला ताना वहां से मुस्तफा ने केमरा उन किया बच्चों को पार्क में दिखाया फिर घर चलो रोजे खुलने का टैम हो गया मतलब पिटारा कितना बेवकू बनाती है आद देखो इतने दिन से यह रोज कपड़े दिखाती है आज में यह जरए योजियो के ओपर ध्यान दोगे न तो एक वीडियो में पूरी दोपैर है फिर दिखरा सीराथ का कहां सीनद और कोई वीडियो सूबा में शाम वीडियो यह बनाती है अलग अलग सीन इधर इधर उधर फिट करके यह एक दिन का तीन वीडियो बना डालती है अगर आप लोग जाके इसकी गाड़ी अले वीडियो का थनेल देखो उससे पहले वाले बुद्नी उसका थनेल देखो उसके सेम कपड़े गौंचुवा जा रहा था जो कपड़े में यह थी ना वही कपड़े में नैक दे भी हो गया िसको बेवट बना रही है अब को यह ना बोले कि भ不知道 होगा तो अप पड़े नहीं चेंज कर रही होगी तो भई यह तो मों शेरी की मैंने रोजा रखी मैंने रोजा कोली इसमें तैसा कुछ नहीं बोली मेरा रोजा नहीं है मेरे रोजा चुते हैं मुझे यह नहीं समझा गये और है कि यह उरुत है ना यही पफ्छली कॉ another test इस साडिय पुरुबरू प्रुछोम होगे भी उसके पूरे यही उर्ग यह तु नह मेंने हो कहरे क्वाणा आप कि तीन दिन फोग दी और तुने यह जता दी कि यह तीन दिन का वीडियो है तो बेवकुब बनाना बंगर तेरे कपड़ों जी तु पकड़ी गई जिती न हे तीनों दिन thou है तुनिये एक ही दिन में तीन का विडियो बना दी और तु आडियंस लेमות बना बना के विडियो डाले और बेवकुत पता है किसे बनाई इसने में इसमिंए बोली कि कल रोज़ा खुलने का स्वरी एक्टारी गिस्तोरी सेरी के बाद मेरे हस्बेन यहां से चले गएते चोटी गाड़ी लेके और तब्यत कुछ ठीक नहीं थी रोजे में इतनी वीकनेस लग रही थी तब्यत कुछ ठीक नहीं लग रही थी रोजा बहुत लग रहता मुझे न तो मुस्तफय ने तोड़ी बहुत वीडियो बना ली तो बस अभी 10-15 मिनेट में ना हस्बेन वापिस आने वाले नवी गाड़ी लेके और यह बात बोल के यह इतना अच्छे से बेवकूप बनाई है आउडियंस को तुझे पता चल गया के 10-15 मिनेट में ही वो आने वाले है और यह इतने जता ही क्या है कि यह गाड़ी बस तेरे बीत रोजे हो गए लिप्तिक लगाके बड़े बड़े नाकुनों के साथ में बीत रोजे हो गए जूती मगरीब नहीं पढ़ते तुम लोग मगरीब होते साथ में रोजा खुलते साथ में तो जूला चाय दिखाती है नमाज तो कभी नहीं पढ़ते नमाज पढ़त इस्तिक लगाना भी यह नहीं बुलती ना यह तुम्हें भुली गई थी बताना जब गाड़ी अंदर आई है एंट्री हुई यह गाड़ी की तो पिटारा की एक्टिंग यार देखने वाली एक्टिंग की ऐसे खूश हो रही थी जेते पहली बार इसने गाड़ी देखी है ज इतनी अच्छी एक्टिंग कर रही है ना पिटारा और आप लोगों को यह भी बताऊंगी कि यह आदमी क्यों साथ में गया था डीडी जो दल्ले का दोस्ते और जो गोंचु है इसके कपड़ों पर भी ध्यान देना क्योंकि इसने तो यह बताई है ना कि लोग आज गए कल इसको गाड़ी में राउंड खिलाने के लिए लेके गई तो गोंचुनी गया साथ में लेकिन हां रमजान जरूर इसके साथ में गया मतलब रमजान के पिना किटारा से बिल्कुल भी नहीं चला जा रहा है हलाके साथ में कौसर भी गई है और अनिता भी गई है लेकिन आप मुस्तफा को भी ये साथ में लेके गई थी मुस्तफा अपनी अकैडमी में उतर गया और फिर आगे आके कौन बैठा रमजान अनिता भी तो कैमरा पकड़ लेती है ना जब ये अनिता को लेके रोल खाने के लिए गई थी तब आगे अनिता ही बैटी हुई थी कैमरा पकड़के तो अनिता भी तो कैमरा पकड़के बैट सकती थी लेकिन नहीं भई इसको रमजान की कमपणी बड़ी अस्ती लग रही है रमदान के बिना इससे रहा ही नहीं जा रहा है बहुत जल्दी रमजान के साथ में इसकांड आएंगा और पुरूप के साथ आएंगा और इतने आयत के तरफ देख के बोली के आप मेरी वीडियो बनाओगी लेकिन पिटारा तू भूल गई के पीछे दीख रहा है भी साथ नजर आ रहा है के रमजान गाड़ी के बाहर खड़ा है और जैसे ही मुस्तफा आटा न वैसी ही वो बैठा है गाड़ी में आगे आगे वाली सीट पे तो तू ये तो मज जता के आयत तेरी वीडियो बना रही थी बेवकूफ है न किसी और को बना वैसे पिटारा तू बहुत ज़्यादा भागती है मतलब सपोर्टरों के थू बहुत ज़्यादा भागती है सलमा के बच्चों के उपर तो ये जो तेरी छोटी अली बेटी कौसर कौसर करते रहती है और तेरा बेटा कभी अनीता अनीता करते रहता है तेरी बेटी बड़ों का नाम लेती है तो क्यों न थोड़ी सी अपने बच्चों की तरभियत कर ले तू थोड़ा तो इनके अंदर मैनेज दाल दे क्योंकि जो चीजों से तू जाहिर थी बाते बच्चे माबाप को देखके ही सिखते हैं तो कम से कम तू अगर किसी को इज़त नहीं दे सकती है इज़त से नहीं पुकार सकती है तो बच्चों में ही थोड़ा थी मैनेर्ज दाल दे कि बड़ों को कैसे बुलाना चीए बत्तमीज औरत खुद भी बत्तमीज है और बच्चों को भी बत्तमीज बना रही है वैसे बेवकूफ औरत को शादियों के अलावा कुछ नहीं सूचता है आप लोगों को पता ही है और हमेशे इसका ध्यान यही रहता है कि कौन मर्द बस कुदी लोगों ने चाई के कब गिरा दिये बताओ भी क्या डायमन लगे हुए है तिरी गाडी में कितना फेक कितना जूड बोलती है और बस भी ख्याली कुलाओ बनाते रहती है बाकि इतने एक डायलोग और मारी के कोसर के बच्चे के लिए नवी गाड़ी आ गई इसमें लेने जाएंगे ये कोसर के बच्चे के लिए अच्छा कोसर के बच्चे के लिए कोसर को तुने नव मैने में कभी नहीं पूछी कोसर के बच्चे के लिए अरे कोई भी चीज जो तेरे घर में आईए न उसी फॉर स्रीफ तेरी आयाशियों के लिए आईए कोसर छोड़ दे तु तेरे बच्चों के लिए तक के नहीं लिए तुने घोंचु के लिए तक के नहीं लिए बस बड़ी-बड़ी बाते करने को च प्रवाइच चूना और फिर से इसने बड़ी बड़ी बाते की और इसने यह भी बोली कि मुझे नहीं पता थी गाड़ी इसनी लंबी है अंदर नहीं आएंगी यह वो पिटारा तुझे साब पता था एक नंबर की तुम कार हो रहत है ठीक है और दूसरी बात इसने बहुत ब बड़ा सपोर्ट किया बड़ा अपना कीमती तहन से निकाल के आप मुझे सपोर्ट करते हो आप मेरी वीडियो को वाच करते हो मतलब के लोगों को सेंडी लगा रही थी यह सारा कुछ बोल के और यह जो इतना बोली है कि मैंने जितना सोची नहीं थी अल्ला ने मुझे उस रहे थी उसमें यह बोल रही है कि घ्रा मुझे देता ना तुम्हें रोज इफ्दार करवा थी वहाँ पर ये ये वालय डायलोग मार크 बोल रही है कि अल्जा ने हम गल्प इंदें तलग के कि मैं रोज इफतार कर वा सकते बोलने का मतलब तो वही था और इस वीडियो में बोल रही है कि अल्ला ने मुझे इतना गया है कि मैं जो भी चीज सौसी हूं वो फौरान ले भी लेती है मुनलब अल्ला की राह में जब कर्चा करने की बात आती है तो ये जताती है कि अल्ला ने अभी मुझे इतना दिया नहीं कि मैं रोज इफ़तार करवा सकी और जब आयाशियों की बात आती है तो ये जताती है कि अल्ला ने तो मुझे बहुत दिया है और आप सबों ने मुझे सपोर्ट किया है ना इसके लिए मैं इतनी आयाशियां कर पा रही हूं किसी डोगली औरत है ना घटिया औरत बाकी इसने एक बार भी नहीं बोली कि ये गाड़ी हमने किते की लिए कहां से लिए जूनी लिए नवी लिए कुछ भी नहीं बोली क्योंकि जाहिर सी बात है फिर प्रूफ ले लेके आ जाएंगे रियक्शन वले अगर ये बोलेंगी जूनी लिए है तो भी प्रूफ आ इसके लिए इसने कुछ भी नहीं बोली बस गाड़ी आगई गाड़ी आगई गाड़ी आगई किये क्यों कि प्रूफ आएंगे फिर से मुपे चमाट पर जाएंगी इसके बाकी यह जो जतार यह ना कि गाड़ी गाओं से आई ए और इनकी गाड़ी गाओं चले गई यह तो कराची में जाके जब इसने गाड़ी को बुक करवा के आई थी और जब गोचु गायब हुआ था ना वो टैम पे ही गाड़ी इसकी आ चुकी थी और यह जो साथ में भटकती आतमा की तरह वो जो डीडी का दोस भटक रहा है ना गाड़ी शायद इसके घर पे खड़ी थी उदर पे वहाँ पे इन लोगों ने चुपा के रखे थे ताके हम लोग है ना बहाने कर सके के भई गोचु ने तो गाड़ी नहीं लेके आया है आप लोगों को पता ही है जब गाड़ी बुक होती है ना तो फोरन डिलिवरी नहीं मिलती है जैसे कि इसने ही अपने ही वीड दी थी न तो ये step 2 step बता रही थी कि आज paper देखके आई आज ये form फील करके आई आज वो form फील करके आई आज पैसे देखके आई इतनी तारीक की booking है उतनी तारीक को गाड़ी मिली वो हिसाब से न ये सारा कुछ हुआ है वरना आप लोग खुछ सोचो के गाड़ी डेरेक आ कोई paper sign नहीं हुए कोई पैसे नहीं दिये गए कुछ नहीं हुआ पेपर उपर सारे के सारे sign हुए सब पूछ हुआ है जब ये कराची गई थी ना सारे paper वगेरा sign करके सारे पैसे सब भरके और फिर इतने न ये गाड़ी वहां से निकल वाई है और जब ये गाड़ी लेने गाड़ी है ना रस्ते में से डिलेवरी ले लिये ते गाड़ी की और अब ये क्या जता रही है कि भई मुझे तो पता ही नहीं था कि कौन सी गाड़ी अच्छा पिटारा विना paper पे सायन किये तेरे को गाड़ी बेद दिया सामने लेने क्यों तेरा रिष्तेदार लगता है या तेरा कोई वो लगता है जो तेरे को बिना paper के बिना कोई document के बिना पैसे के हर चीज को छोड़ के बस तुझे गाड़ी उठा के दे देंगे कि जा भी भी गाड़ी चला ले आराम से मजाएंगा तो पैसा देना नहीं तो मत देना सबजी है क्या और ये manual और ये automatic ये सार से बाहने से गाड़ियां और property बनाते रहती है रेंड पे चड़ाते रहती है और जब अल्ला की राह में खर्चा करने की बात आती है ना तो ये बोल देती है अल्ला ने अभी मुझे उतना दिया नहीं कि मैं अल्ला की राह में खर्चा करूं ये घटिया और इस तरह की बात तो खली इधर जा रही हूं वो गली में जा रही हूं पुराने घर पे जा रही हूं तो लोग सोचते थे ना कि ये कर क्या रही है इसे भटक क्यों रही है क्या काम के लिए इतने दिन से रुखी है तो पता चल गया क्या काम से रुखी थी भई गाड़ी और भी एक चीज इतन चीजे खरीद रहे फिर भी जब अल्ला की रा में कर्चा करने अली बात आती है ना तो यह बोलती है अभी अल्ला ने मुझे उतना दिया नहीं है लग दी लाना ते पिटारा ते रहे उपर तो चले जी इस वीडियो को यहीं पेंड करते वीडियो कैसी लोगी कमेंड में जरूर बताना वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना मिलते नेक्स वीडियो में ला पीस